Japanese language में जॉब्स कैसे ली जाती हैं, Japanese language को पढ़ के किस तरह से जॉब्स के लिए अप्लाई किया जाता है, कैसे इंटरव्यू क्लियर किया जाता है, ये मैं काफ़ी पीछे के videos में भी आपको बता चुका हूँ, आप जाके देख सकते हैं क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है जो लोग जॉब्स लेना चाहते हैं Japanese language को सीख के। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं ये बात कवर करना चाहता हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि Japanese language को कितनी कितने लेवल तक हमें पढ़ना है या किस किस चीज़ को हमें याद रखना है या सीखना है अगर हमें जॉब लेनी है, इंटरव्यू क्लियर करना है, या उन लोगों के लिए जो फ्रेशर्स हैं, अपने आप को वो कहते हैं मैं तो फ्रेशर हूँ, मैं मुझे जॉब का एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए मैं जॉब लूँ कैसे। तो ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, उनको सॉल्यूशन देने के लिए इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कहाँ तक आपको Japanese language को कवर करना है, क्या-क्या चीज़ें सीखनी है कि आप Japanese language में जॉब ले पाएँ। देखिए, जब आप Japanese language की जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो usually N three clear student को आ, कहा जाता है कि एन थ्री या एन टू क्लियर स्टूडेंट्स आ सकते हैं अगर फ्रेशर्स कैन अप्लाई वाली जॉब है। तो आ, बात ये आती है कि एन थ्री अगर आपका क्लियर है तो जॉब फिर भी लेना मुश्किल है या इंटरव्यू मैं कैसे क्लियर करूं, इसके लिए मैंने काफ़ी सारे videos बनाए हुए हैं। लेकिन एन थ्री लेवल तक जाना ही सिर्फ काफ़ी नहीं है, ये बात मैं इस वीडियो में बताना चाहता हूँ। आपको Japanese language सीखते सीखते जितने भी सेंटेंसेस हैं, जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, उनको अपनी जैसे हम हिंदी में बोलते हैं या इंग्लिश सीखने की कोशिश करते हैं तो जापानीज़ में उन, भी उनको बोलना सीखिए। अगर आपने किसी के सामने, अगर आपने किसी को इमेजिन करके ये बात मतलब इन सेंटेंसेस को, इन एग्जाम्पल्स को बोल बोल के सीखना शुरू किया Japanese language को, तो ही आप इंटरव्यू भी क्लियर कर सकते हैं, तो ही आप जॉब में भी जो इंटरप्रिटेशन या ट्रांसलेशन का काम होता है वो कर सकते हैं। तो पहली तो ये बात है। दूसरी ये बात है कि अगर आपने एन थ्री लेवल क्लियर करने का टारगेट बनाया हुआ है तो याद रखिए कि वो एन थ्री के जितने भी एग्जाम्पल्स हैं, जितने भी वर्ड्स हैं, वो आपको स्पोकन लैंग्वेज में भी आने चाहिए। अब यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन होता है कि सर कोई स्पोकन का कोर्स है, कोई ऐसा कोर्स है जो हमें स्पीकिंग सिखाए। तो देखिए, मैं उनको भी यही जवाब देता हूँ जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपको स्पोकन सीखनी है listening से। listening में जब जापानीज़ आपस में बात कर रहे होते हैं, जो हमारे listening क्वेश्चंस होते हैं JLPT level N three के, एटलीस्ट उन क्वेश्चंस को ऐसा समझिए कि एक कॉन्वर्जेशन के तौर पे मैं यूज़ करके मैं भी इस तरह की kaiwa करना सीखूं, मैं भी इन चीज़ों को बोलना सीखूं। ये बात मैंने अपने इंटरव्यू videos के अंदर भी बताई हुई है, जो पूरी सीरीज़ है इंटरव्यू की, आप वो देख सकते हैं। उसके अंदर क्वेश्चंस किस तरह से होते हैं, आंसर्स उनके किस तरह से देने होते हैं, वो सारी जो लैंग्वेज है वो उन्हीं एग्जाम्पल्स को, उन्हीं सेंटेंसेस को, उसी वोकेबलरी को यूज़ करके बनाई गई है जो कि एन थ्री लेवल के अंदर ही है। ठीक है, बहुत ही कोई छोटा मोटा कोई एक आध एक्सप्रेशन या ऐसा एक वर्ड होगा जो कि एन टू लेवल या एन वन लेवल का है। ज़्यादातर 99% जो लैंग्वेज है वो एन थ्री लेवल ही कवर करता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि एन थ्री सिर्फ JLPT नहीं, आपको स्पोकन लैंग्वेज को, और देखिए ये आप सोच रहे होंगे कि काफ़ी मुश्किल है, हम लैंग्वेज को उसके हिसाब से भी पढ़ें, JLPT के हिसाब से भी पढ़ें और हम लैंग्वेज को स्पोकन के हिसाब से भी पढ़ें। तो देखिए मुश्किल कुछ नहीं होता, अगर आप अपने आप को एक साल या डेढ़ साल देते हैं तो ज़ीरो से लेकर आप बिल्कुल रेडी फॉर अ जॉब तक के लेवल तक पहुंच सकते हैं सिर्फ डेढ़ साल में। हाँ, लेकिन उस डेढ़ साल में आपको पूरा अपना जीवन मोह माया सब त्याग करके पढ़ाई को देना होगा। पढ़ाई को अपना ही एक जॉब मान के, जिस तरह से जॉब की जैसे फ्रेशर्स ज्वाइन करते हैं तो उनको सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि रोज़ जाना पड़ता है, सुबह आठ नौ बजे से लेकर शाम के छः सात बजे तक हम पूरा पूरा एकदम बिजी रहते हैं, पूरा एकदम फोकस रहना पड़ता है, कंसंट्रेशन लगानी पड़ती है। तो इस चीज़ की भी ट्रेनिंग आप पढ़ाई से ही करिए। अगर आप अपनी पढ़ाई को भी ऐसा कर सकते हैं कि मेरी जॉब है, ठीक है, सुबह दस ग्यारह बजे से मैं स्टार्ट हो गया तो शाम के पाँच छः बजे तक, बेटर है किसी लाइब्रेरी में जाके आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। कहने का ये मतलब है कि आप अपनी जॉब की ट्रेनिंग पहले ही अपनी पढ़ाई से करना शुरू करिए, दूसरा पॉइंट है, ठीक है। तीसरा पॉइंट मैं फाइनली बताना चाहता हूँ कि उस जार्गन को, उस जार्गन का मतलब है उस टेक्निकल लैंग्वेज को, उस पर्टिकुलर लैंग्वेज को टारगेट करके भी याद करना पड़ेगा आपको। जैसे कि इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, जैसे जिको chokai पूछा जाता है, शिबोदोकी पूछा जाता है, नाजेकोनो काइशनी हताराकी ताइनो दिस्का, ये सब पूछा जाता है। तो इनके आंसर जो कि मैंने इंटरव्यू videos में सिखाए हुए हैं, उनको भी आपको थोड़ा बहुत याद रखना पड़ेगा, ठीक है। देखिए याद रखना हर चीज़ का रट्टा मारना नहीं होता, क्योंकि जापानीज़ में अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा गया तो आप उसको बोल के फिर उस कंटेंट में से ही कुछ क्वेश्चन निकल के आ सकता है, ठीक है। तो याद करके मैं बोल दूंगा ऐसा आ, मतलब ज़्यादा चलता नहीं है, ठीक है। थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा, थोड़ा पैरेलली ये भी याद रखना पड़ेगा कि इससे ये क्वेश्चन उठ सकता है, इससे ये क्वेश्चन उठ सकता है। जैसे हमारा सीवी है तो हर किसी का सीवी तो अलग होता है ना, ठीक है, हर किसी की एकेडमिक हिस्ट्री अलग होती है, तो एकेडमिक हिस्ट्री के हिसाब से भी आपको अपनी लैंग्वेज को प्रिपेयर करके रखना पड़ेगा, लेकिन इतना मुश्किल नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपको जो एक फॉर्मेट दिया गया है जो मेरे इंटरव्यू videos के अंदर है, वो फॉर्मेट को अगर आप प्रिपेयर करके और साथ के साथ N three लेवल की सारी कांजी, कांजी नहीं सॉरी, सारे वर्ड्स को, सारे एक्सप्रेशंस को, सारे पैटर्न्स को स्पोकन में प्रैक्टिस करके अगर आप जा सकते हैं इंटरव्यू के लिए, तो पहली बार में आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा, ये बात श्योर है, ठीक है। और फाइनली मैं कहूँगा कि nihongomax डॉट कॉम पर जो N two, N three, N one के एक्सप्रेशंस हैं उनको भी थोड़ा सा आप देख के जा सकते हैं। सिर्फ टेन डॉलर्स में आप उसको एक्सेस ले सकते हैं और उससे अच्छी तरह से सारे एक्सप्रेशंस का प्रैक्टिस कर सकते हैं। nihongomax dot com.